Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो गाइस, आप सभी को मैं कल इन्फॉर्म किया था कि झारखंड ITI Instructor का वैकेंसी आउट हो चुका है। तो उसमें आप सभी का कमेंट आ रहा था कि सर प्लीज़ बताइए कि जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं स्टूडेंट, वो फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, क्या सी I T S mandatory है, एक्सपीरियंस कहाँ का चाहिए, सिलेबस और सैलरी क्या है। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, मैं आप सभी का सवाल को ले लिया हूँ और इसी वीडियो में मैं आप लोग को सारा चीज़ एक्सप्लेन करूँगा। ये सभी चीज़ मैं लास्ट वीडियो में भी बताया था, लेकिन आप लोग वीडियो को पूरा देखते नहीं है, ठीक है, स्किप कर देते हैं, इसीलिए आप लोग को पता नहीं चल पाता है। तो जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ आप लोग को उसको थोड़ा स्पीड बढ़ा के देखिए या जैसे भी हो थोड़ा देखिए धैर्य बना करके, ताकि आप लोगों को सारा डाउट क्लियर हो सके। तो जितने भी कैंडिडेट चैनल पर पहली बार आए होंगे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा। सबसे पहले मैं आप लोग को बताता हूँ कि इसमें कौन-कौन से राज्य के विद्यार्थी फॉर्म भर सकते हैं। तो गाइज़ मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ चुका हूँ, ये देख सकते हैं, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, कुल 127 पेज का ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो देखिए, जब गवर्नमेंट बनी थी तभी गवर्नमेंट ने बोली थी कि हम डोमिसाइल नियम लागू करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये मतलब कि जो वैकेंसी निकला है इसमें तो जो टेक्निकल क्वालिफिकेशन चाहिए वो चीज़ तो सेम है, जैसे कि कोई कैंडिडेट बीटेक किया है तो बीटेक प्लस एक साल का एक्सपीरियंस, डिप्लोमा कोई किया है तो डिप्लोमा प्लस दो साल का एक्सपीरियंस, कोई आईटीआई किया है तो प्लस तीन साल का एक्सपीरियंस और सीआईटीएस डिग्री मैंडेटरी है। लेकिन यहाँ पे ये जब पीडीएफ आप लोग नीचे स्क्रॉल करके आइएगा तो यहाँ पे जो शैक्षणिक योग्यता बताया गया है इसमें यहाँ पे जो अनिवार्य योग्यता है सभी अभ्यर्थी के लिए, इसको पढ़िएगा तो आप लोग को एक्सप्लेन पता चल जाएगा। तो देखिए इन्होंने क्या लिखा है, कंडिका छः क में निर्धारित योग्यता के अतिरिक्त अभ्यर्थियों को जहां लागू हो मैट्रिक या दसवीं कक्षा एवं इंटरमीडिएट टेन प्लस टू कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा तथा अभ्यर्थियों को स्थानीय रीति रिवाज भाषा के परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य है। तो यहाँ पे साफ साफ बोला जा रहा है कि जो झारखंड राज्य में जो अवस्थित इंस्टीट्यूट है, जो गवर्नमेंट से अफिलिएशन प्राप्त है, वहीं से जो कैंडिडेट टेंथ या बारहवीं पास है वही कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल होंगे। यहीं पे एक ये और भी कंडीशन लगाया गया है कि परंतु यह झारखंड राज्य की आरक्षण नीति से आच्छादित अभ्यर्थियों के मामले में झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त प्राप्त शैक्षणिक संस्थानों से मैट्रिक दसवीं कक्षा होने संबंधी प्रावधान शिथिल रहेगा। यानी कि कोई कैंडिडेट झारखंड से ही बिलोंग करते हैं, उनका परिवार वगैरह सब झारखंड से ही बिलोंग करते हैं, लेकिन वो पढ़ाई के लिए बिहार चले गए या दिल्ली चले गए या राजस्थान चले गए, तो वो कैंडिडेट भी फॉर्म भर सकते हैं, बशर्ते उनका जो मूल निवास होना चाहिए वो झारखंड का होना चाहिए। तो यहाँ से आप साफ-साफ समझ सकते हैं कि जो अदर स्टेट के कैंडिडेट वो एलिजिबल नहीं है, तभी एलिजिबल है जब उनका परिवार झारखंड से बिलोंग करते होंगे और वो अभी अलग राज्य में कहीं पे पढ़ाई के मकसद से या कोई भी अन्य रीजन के तहत वो बाहर में रह रहे हैं अलग राज्य में, लेकिन उसका मूल निवास झारखंड में है तभी एलिजिबल है। लेकिन ऐसे में कोई एलिजिबल नहीं है। नॉर्मली कोई स्टूडेंट, एक साधारण स्टूडेंट कोई बिहार यूपी से बिलोंग करता है या कोई भी राज्य से, वो फॉर्म यहाँ पे फॉर्म नहीं भर सकते हैं। ये देख सकते हैं साफ साफ यहाँ पे लिखा है कि जो झारखंड राज्य में अवस्थित जो संस्थान है वहीं से जो दसवीं बारहवीं पास किए हैं तभी फॉर्म के लिए एलिजिबल है। तो साफ साफ यहाँ से आप लोग क्लियर हो गया होगा इस वीडियो में कि जो क्वालिफिकेशन जो रखा गया अदर राज्य कैंडिडेट फॉर्म एलिजिबल नहीं है। जो मैं एक टर्म एंड कंडीशन बताया था ये वाला, ये आप फुलफिल करते हैं तभी आप लोग एलिजिबल होंगे। तो यहाँ पे आ, ये आप लोग को पहला सवाल का जवाब मिल गया होगा आंसर। तो गाइस दूसरा सवाल आप लोग का आ रहा था कि सर बताइए इसका एक्सपीरियंस कहाँ से मांगा गया है। तो देखिए जैसा कि मैं बताया कि इस फॉर्म के लिए तीनों ही क्वालिफिकेशन अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई, डिप्लोमा, बीटेक। बीटेक वालों के लिए एक साल, डिप्लोमा वालों के लिए दो साल, आईटीआई वालों के लिए तीन साल एक्सपीरियंस चाहिए। और यहाँ पे देखिए आप लोग का एक्सपीरियंस कहाँ से चाहिए, तो देखिए जो आईटीआई स्टूडेंट्स है उनको कोई भी सेंट्रल या स्टेट यानी कि केंद्रीय या राज्य सरकार से जो मान्यता है या संबंधन प्राप्त संस्थान या उपक्रम या प्रतिष्ठान से संबंधित क्षेत्र या विषय में तीन वर्षीय अनुभव होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी जैसे ऑर्गेनाइजेशन है, उपक्रम मतलब बोल सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड हो गया, संस्थान हो गया, आपका इंस्टीट्यूट हो गया, प्रतिष्ठान मतलब ये आप लोग हो गया, तो ये सभी से आप लोग का तीन साल का अनुभव आप लोग को यहाँ पे चाहिए। तो यहाँ से आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि कहाँ कहाँ से तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए। इन तीनों में से कोई एक जगह से आप लोग को चलेगा, संस्थान या उपकरण या प्रतिष्ठान, कोई भी गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त हो या स्टेट से हो या सेंट्रल गवर्नमेंट से हो। उसके बाद क्वेश्चन आ रहा था कि सर मेरे पास तो एक्सपीरियंस भी है और डिग्री भी है या डिप्लोमा या आईटीआई भी है, लेकिन मेरे पास सीआईटीएस सर्टिफिकेट नहीं है, तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूँ, क्या इसमें सीआईटीएस मैंडेटरी है? तो देखिए साफ साफ डीजीटी का भी आदेश है कि इंस्ट्रक्टर बनने के लिए सीआईटीएस डिग्री मैंडेटरी है और सभी राज्यों में इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। लास्ट टाइम आप लोग को उत्तर प्रदेश में जो नोटिफिकेशन आया था उसमें भी सीआईटीएस डिग्री मैंडेटरी था और यहाँ पे भी जि-, जितने भी पोस्ट निकला है सात सौ एक पदों के लिए सभी जगहों मतलब सभी पोस्टों में सीआईटीएस डिग्री मैंडेटरी है। जैसे कि आईटीआई करने के बाद नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट मिलता है, अप्रेंटिसशिप करने के बाद नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट मिलता है, उसी तरह सीआईटीएस करने के बाद एनसीआईसी सर्टिफिकेट मिलता है, यानी कि नेशनल क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर सर्टिफिकेट। तो आप लोग का सीआईटीएस इसमें मैंडेटरी है, बगैर सीआईटीएस का आप लोग फॉर्म नहीं भर सकते हैं, चाहे आपके पास एक्सपीरियंस ही क्यों ना हो, आईटीआई क्यों ना हो या बीटेक या डिप्लोमा, ये सर्टिफिकेट नहीं है, आप लोग एलिजिबल नहीं होंगे। अंतिम गाइस मैं आप लोग को यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस बता देता हूँ। तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस इसका थोड़ा यहाँ पे देखिए तीन आप लोग का स्टेज में एग्जाम होगा।
देख सकते हैं तीन स्टेज में एग्जाम होगा और परीक्षा आप लोग का वस्तुनिष्ठ और बहुविकल्पीय आधारित होगा और ये आप लोग का हिंदी इंग्लिश में रहेगा। प्रत्येक पत्र की परीक्षा आप लोग को दो घंटे की होगी और सही उत्तर के लिए तीन मार्क्स और गलत उत्तर के लिए एक मार्क्स कट कर दिया जाएगा। पत्र वन यानी स्टेज वन में आप लोग का भाषा और सामान्य ज्ञान का होगा। भाषा में आप लोग का हिंदी में पच्चीस क्वेश्चन रहेगा, अंग्रेजी में पच्चीस, सामान्य ज्ञान में झारखंड से तीस रहेगा, सामान्य विज्ञान से दस, सामान्य गणित से दस, मानसिक क्षमता से दस, कंप्यूटर से दस, कुल एक सौ बीस प्रश्न रहेगा। इसमें तीस परसेंट लाना है, ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है। सेकेंड वाला भी पेपर है, इसमें आप लोग का जो क्षेत्रीय चिन्हित जो है और जनजातीय भाषा ज्ञान होगा। यहाँ पे जो जो यहाँ पे देखिए जो सब भाषा दिया गया है कि नहीं एक भाषा में आप लोग को इसमें परीक्षा देना होगा और ये भी सौ नंबर का आप लोग का बहुविकल्पीय उत्तर आधारित प्रश्न होगा और इसमें भी तीस परसेंट क्वालिफाइंग मार्क्स है। यानी कि स्टेज वन और टू ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है और जो सिर्फ स्टेज थ्री होगा ये आप लोग का टेक्निकल पेपर होगा और एक सौ बीस प्रश्न होगा और ये आप लोग का जो डीजीटी का सिलेबस उसके अनुसार होगा और ये इस पर आप लोग का मेरिट लिस्ट बनेगा। स्टेज थ्री जो होगा टेक्निकल पेपर इस पर होगा। तो इसमें फुल सिलेबस दिया गया है, नीचे में जब स्क्रॉल कर लीजिएगा तो जाइए मेरे वेबसाइट से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। आई होप इस वीडियो में आप लोग को सारा जानकारी मिल गया होगा। बाद बाकी कोई और डाउट हो कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे कैंडिडेट इसमें निराशा भी लगा होगा, चूँकि आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश या बिहार का वैकेंसी आता है तो उसमें फॉर्म भरने के लिए मौका मिलता है, लेकिन झारखंड वाले वैकेंसी में नहीं मिला था, चूँकि गवर्नमेंट पहले से ही बोल रखी थी कि हम डोमिसाइल जो नियम है वो हम लोग लागू करेंगे। जैसे कि कुछ और राज्यों में भी है, वहाँ पे भी यही कंडीशन रहता है। तो गाइज़ बस यही एक छोटा सा इंपॉर्टेंट वीडियो था। अच्छा लगने पर लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आएंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल कर दीजिएगा। धन्यवाद।